नमस्कार श्याय फेशन ड्रेस इसमें आपका स्वागत है तिके बैक सैड में डार्ट कैसे डलते हैं वो सिखाऊंगी तो इसके लिए हमें गुर्ति का मिडल पॉइंट चाहिए होगा मैं ये मिडल पॉइंट ड्रॉइंट ड्रॉइंट करती हूं गुर्ती पे हमारे कुर्ति पर ये डबल फोल्ड लाइन है तो मैं उसी पर ड्रॉइंट कर लूँगी आप मेजरमेंट करके निकाल लेजिए मिडल पॉइंट तो अब हमें कमर लेंद चाहिए होगी तो कुर्ति की कमर लेंद हमारी साड़े तेरा है आपके कुर्ति की जो भी कमर लेंद हो उस पॉइंट पर मार्क कर लीजिए तो मैं साड़े तेरा पर मार्क कर लूँगी यहाँ यह मेजरमेंट कर लेकी एकदम साड़ में से लेना है तो मैं दोनों पॉइंट को मिला लेना है लाइन खीचनी है अब हमें मीडर पॉइंट से चार इंच मार्क कर लेना है और लेफ्ट साड़ में भी चार इंच मार्क कर लेना है तो रैट साड़ का जो पॉइंट निकाला है हमने उसके उपर चार इंच और मार्क कर लेना है और सीधी लाइन खीच लेनी है और उसके नीचे साड़े चार इंच तक मार्क कर लेना है और लाइन खीच लेनी है और लेफ्ट साइड में भी वैसा ही करना है चार इंच उपर और साड़े चार इंच नीचे तो अब हमें लाइन के पाव इंच बैक में और पाव इंच फर्ण में मार्क कर लेना है ज्यादा नहीं सिर्फ पाव इंच करना है वीवर्स प्रीद मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर भी कीजिए मैंने राइट सेड में भी वही प्रोसेस की है और हम इन दोनों पॉइंटों को उपर के पॉइंट से मिला देंगे और नीचे के पॉइंट को भी उसी तरह से मिला देंगे तो यह डार्ट तैयार है अब हम इसके स्टिचिंग करेंगे तो पहले हमें इस तरह से फोल्ड करना एक अपड़ा दोनों पॉइंट को लेकर कि और पहले इस एंड को लॉग करना है स्टिचिंग से और फिर तो हम मिडल पॉइंट से मिलाएंगे उससे और यहां स्टॉप करके सुई अंदर ही रखनी है और कपड़े को घुमा लेना है और दूसरे पॉइंट को मिला लेना है और यहां स्टिचिंग लॉग करनी है ताकि शिलाई ना निकले यह देखिए तयार है हमारा डार्ट और इसे प्रेस कर लेंगे हम यह देखिए प्रेस करने के बाद फिनिशिंग आ गई तो चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग